नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज वीडियो देने में थोड़ा लेट हो गया क्योंकि ऑफिस का काम था, थोड़ा बिजी हो गया था। तो रात 10 बजे है, तो 10 बजे में सोचा एक अपडेट आया है, उस अपडेट के बारे में आपके साथ थोड़ा शेयर करना चाहते हैं। दोस्तों आज हम देखेंगे जो बैंकिंग न्यूज़ है 10 सितंबर में क्या-क्या बैंकिंग न्यूज़ आए हैं। और दोस्तों अगर आप लोग मेरा चैनल में नया हो तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और जो बेल आइकन है दोस्तों उसको इनेबल करके रखिए। दोस्तों मैं इंस्टाग्राम में भी हूँ, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो। मेरा चैनल का नाम है Knowledge IQ TV. दोस्तों मैं एक चीज़ आपको बताना चाहती हूँ, वीडियो बनाने में बहुत देरी लगता है, तो आप लोग प्लीज़ मेरा Knowledge IQ TV को जाके इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिए। दोस्तों मेरा एक, अ, बंगाली चैनल भी है, बैंकिंग अपडेट, अ, बंगाली बोल के, तो आपका सपोर्ट चाहिए तो जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है तो एक एक करके हम शुरू करते हैं, लेकिन टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ आप लोग प्लीज़ मेरा वीडियो को टिल एंड तक देखिए, क्योंकि अगर आप स्किप करके देखते हो तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आप लोग नहीं जान सकते हो। तो आप लोग प्लीज़ मेरा चैनल को टिल एंड तक देखिए वीडियो को। दोस्तों जो आज का जो न्यूज़ है इसमें बोला गया है what is provided in above direction of MOF and DFS on utilizing staff welfare fund, मतलब बैंक का जो स्टाफ वेलफेयर फंड है towards employees and retirees is furnished her under for information. Banks may consider the opinion group of insurance policy both serving and retirees employee instead of direct payment and of benefit from the fund. तो दोस्तों जो स्टाफ वेलफेयर फंड के बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक सर्कुलर जारी किया है, दोस्तों आप देख सकते हो सर्कुलर जारी किया है और उस सर्कुलर में बताए गए हैं दोस्तों कि 20 फरवरी 2012 में जो डेटेड था उसमें staff welfare fund in public sector banks, इसमें दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सा चीज है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो मैक्सिमम सेलिंग पर ईयर है वो है 1000 करोड़। अदर जो PSBs with business mix over 3 lakh crore and employee strength above 30,000, उसमें आ रहे maximum selling per year 25 crore. उसमें से जो public sector bank with businesses mix of one lakh fifty thousand crore to rupees thirty lakhs crore and employee strength 20,000 to 30,000, उसमें कितना आ रहा है दोस्तों maximum selling per year 20 crore and other PSBs is 15 crore. तो इसमें क्या MOF/DFS यूटिलाइज कर रहे स्टाफ वेलफेयर फंड को? इसके बारे में आपका क्या राय है, प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जाके बताइए। उसके साथ साथ जो बैंक में consider the opinion sorry the option of group insurance policies for both serving and retired employees instead direct payment and benefit of fund. तो स्टाफ वेलफेयर फंड के बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो 2012 में जो सर्कुलर जारी किए थे, इसके बारे में आपका क्या राय है, प्लीज आप कमेंट में मुझे बताइए। उसके साथ साथ आज और एक चीज आए है PENSION UPDATION के बारे में। UFBU and AIBEA can take credit PENSION UPDATION। दोस्तों इसके बारे में आपको बताना चाहती हूँ, AIBEA का जो चीफ है CHB, तो क्या आप लोग को नहीं लगता UFBU और AIBEA एक क्रेडिट लेना चाहते हैं PENSION UPDATION का अप्रूवल के बारे में? क्योंकि दोस्तों जो UFBU and AIBEA family PENSION जब अप्रूवल हुई थी उस टाइम में क्रेडिट नहीं ले पाए, क्योंकि आपको मालूम है दोस्तों जितने भी क्रेडिट जाते हैं दोस्तों वो हमारे जो माननीय फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी को जाते हैं, क्योंकि उन्होंने एनपीएस कंट्रीब्यूशन का 10% इंक्रीज करके 14% किए थे। उसके साथ साथ हमारे फैमिली PENSION का 30% भी इंक्रीज किए, किए थे। तो बहुत जल्दी हम लोगों को वो PENSION एरियर भी मिल जाएगा 1/4/2021 से लेके अप टू सितंबर तक, और हम लोगों को 30% फैमिली PENSION भी मिल जाएगा। तो इधर में क्वेश्चन यही है दोस्तों, उस टाइम में मतलब फैमिली PENSION जब अप्रूव हुआ था उस टाइम में UFBU and AIBEA कोई भी क्रेडिट नहीं ले पाए और उसके साथ साथ लेवी भी नहीं लिए, लेवी जिसको आप बताया था ना लेवी, तो लेवी भी नहीं, नहीं ले पाए। तो आपका क्या राय है दोस्तों, UFBU and AIBEA एक क्रेडिट लेना चाहते हैं PENSION UPDATION में? क्योंकि दोस्तों आपको पता नहीं होगा शायद, जो AIBEA का चीफ है CHB अभी भी दिल्ली में है और दिल्ली में बैठ, बैठ के फाइनेंस मिनिस्टर के साथ बातें कर रहे, लेकिन बातें करने के बाद जो अपडेट्स आ रहे वो अपडेट्स हमारे जो फेसबुक ग्रुप से, गूगल ग्रुप से बैंक पेंशनर का, उस ग्रुप्स में शेयर नहीं कर रहे। मतलब उन्होंने खुद इस चीज का क्रेडिट लेना चाहते हैं। और कमेंट सेक्शन में आप बताइए, आप AIBEA का जो चीफ है CHB के साथ खुश है? क्या आपको नहीं लगता है AIBEA का जो चीफ है CHB को उसका पद छीन करके दूसरा कोई को AIBEA का चीफ बनाए? क्योंकि दोस्तों मुझे तो ऐसे लगते हैं, मेरा ओपिनियन है UFBU एंड AIBEA जो बैंक पेंशनर है, फैमिली पेंशनर है, उनके लिए कुछ भी नहीं कर रहे। उसके साथ साथ दोस्तों जो बैंक एम्प्लॉयज है ना, जो फाइव डेज बैंकिंग का बात बातें कर रहे, उस फाइव डेज बैंकिंग के बारे में भी AIBEA और UFBU कुछ भी बात नहीं कर रहे हैं दोस्तों, कुछ भी बात नहीं कर रहे। एक टाइम में bank employees federation of India मतलब बेफी ने एक आवाज उठाई थी फाइव डेज बैंकिंग के ऊपर, लेकिन UFBU एंड AIBEA अभी तक ऐसा कोई काम नहीं कर पाए जो फैमिली पेंशनर को अच्छा लगे, पेंशन अब जो रिटायर्ड पेंशनर है उनको अच्छा लगे। वो सिर्फ क्रेडिट लेना चाहते हैं, हमने हमने आपका पेंशन अपडेशन करवा दिया है, सिर्फ क्रेडिट और कुछ भी नहीं लेना चाहते। क्योंकि दोस्तों आपको मालूम है फैमिली पेंशनर का पेंशन का क्रेडिट नहीं ले पाए वो लोग। क्यों नहीं ले पाए? क्योंकि हमारे जो रिस्पेक्टेड मैडम जी है, मतलब एफएम, उन्होंने ही फैमिली पेंशनर को पेंशन इंक्रीज कर दिए थे, उसके साथ साथ एनपीएस का भी इंक्रीज कर दिए थे ten percent to fourteen percent. तो दोस्तों इसके बारे में आपका क्या राय है और AIBEA चीफ के बारे में आपका क्या राय है, प्लीज आप कमेंट सेक्शन में बताइए। और पेंशन अपडेशन के बारे में क्या यूनियन क्रेडिट लेना चाहते हैं ये भी आप कमेंट सेक्शन में बताइए। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो इधर ही खत्म करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much, good night. बहुत जल्दी नेक्स्ट टॉपिक को लेके हाजिर होंगे। Thank you.